नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले तो आप सभी को हैप्पी नवरात्रि, हैप्पी गुड़ी पड़वा। जैसा कि आप सभी को पता ही है कि आज से नवरात्रे शुरू हो गए हैं, चैत्र मास के नवरात्रे हैं। बहुत ही ज़्यादा ये शुभदायक होते हैं। तो ये नवरात्रे आप सभी के लिए खूब सारी सुख समृद्धि लेके आए। आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगी कि कैसे मैं माता की चौकी लगाती हूँ, कैसे घट स्थापना, कलश स्थापना करती हूँ, कैसे माता के जवारे उगाती हूँ। पिछले वीडियो वीडियो जब नवरात्रों की मैंने आप सबके साथ शेयर की थी तो आप सबने देखे थे कि कितने अच्छे हमारे जवारे आए थे। पूजा करने का सबका अपना अपना तरीका होता है और माता ये कतई नहीं कहती है कि हमें बहुत ज़्यादा ताम झाम करना है। जितना आपके पास है, जैसा है, वैसे से आप माता की पूजा कर सकते हैं। बस हमारा मन पवित्र हो, मन में माता के लिए श्रद्धा हो, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं चाहिए। तो सबसे पहले तो हम जिस भी स्थान पे माता की पूजा करेंगे उसको अच्छे से साफ़ कर लेंगे और उसके बाद आप कोई भी चौकी या पटड़ा लेके माता की पूजा कर सकते हैं। अगर आपके पास इस तरह की चौकी नहीं है, पटड़ा है, तो उस पर भी माता की पूजा की जा सकती है। और अब इस पर हम ये लाल कपड़ा बिछाएंगे। लाल की जगह आप पीला कपड़ा भी ले सकते हैं, हरा भी ले सकते हैं। लाल रंग माता का प्रिय रंग होता है। इस तरह का पटड़ा अगर आपके पास है तो उस पर भी आप माता की चौकी लगा सकते हैं। जैसे आपको मन करे वैसे आप माता की मूर्त की स्थापना करें। सबसे पहले हम गणेश जी बिठाएंगे, क्योंकि कोई भी पूजा, कोई भी व्रत, कोई भी त्यौहार इनके बिना तो अधूरे हैं। और ये हमारी शेरा वाली माता। आपके पास जैसी भी मूर्त है, मिट्टी की, तांबे की, चांदी की, आप उसी से पूजा कर सकते हैं। क्योंकि कहते हैं ना, भगवान तो हम सब हम सबके दिल में होते हैं। अगर मानो तो सब कुछ है, नहीं मानो तो कुछ भी नहीं। और ये हमारे गणेश जी महाराज को हमने माला पहना दी है। देखिए, अगर आपके पास फ्रेश फूलों की माला है तो आप वही पहनाइए, उनका तो मुकाबला कोई भी माला नहीं कर सकती। और माता को अब हम ये चुन्नी उड़ाएंगे। माता की मूर्त चाहे आप जहाँ पे भी रखें, चाहे अपने मंदिर में रखी हो, चाहे इस तरह की पूजा करें, उस पर चुन्नी आप ज़रूर डाल दें।
जितना आपका दिल करे उतना आप माता को सजा लें, ये हमारी श्रद्धा है। वैसे सभी का दिल करता है नवरात्रों में तो अच्छा अच्छा करने का। खूब धूम धूमधाम से सब लोग माता की पूजा करते हैं। कुछ हमारे पास और मूर्त हैं, ये भी हम इस तरह से लगा लेंगे। ये गणेश जी, लक्ष्मी जी की। अब हम अपनी शेरा वाली माता को भी ये माला पहनाएंगे। वैसे बहुत ही दिल खुश हो जाता है जब मैं तो नवरात्रे करती हूँ, मुझे तो अंदर से बहुत ही अच्छा लगता है। बहुत सालों से मैं माता के नवरात्रे कर रही हूँ, हर बार मुझे उतनी ही खुशी मिलती है। ये हमारी माता की चौकी देखिए लग गई है। अब आप पूजा में पंचमेवा, नारियल, लौंग, इलायची, काली मिर्च, सुपारी, अगर आपके पास ये सभी चीज़ें हैं तो ज़रूर रखें। धूप दीप नवे कहते हैं ना, माता को ये सभी चीज़ें बहुत प्रिय होती हैं। और अब हम अपने चौकी स्थापना करने के बाद अब जो हम जवारे होते हैं वो उगाएंगे। तो इसके लिए हमने मिट्टी का ये पोट लिया है। अगर आपके पास इस तरह का मिट्टी का बर्तन नहीं है तो आप नीचे भी फर्श पे साफ़ करके मिट्टी डाल के जवारे उगा सकते हैं। वैसे ये आराम से मिल जाता। अब जो ये हमने बर्तन लिया है इसमें हम मिट्टी डालेंगे। मिट्टी को आप अच्छे से साफ़ कर लें क्योंकि इसमें कहीं कहीं कंकर भी होते हैं, तो कंकर आप सारे निकाल दें। और जो अब आपने जो लिए हैं वो इसके अंदर इस तरह से ऊपर डाल दें। मिट्टी हमारी थोड़ी सी गीली पहले से ही है और पूरे इस बर्तन में आप बढ़िया से ये जौ डालें सभी जगह पे, जिससे बहुत ही गहरी आपकी जो जवारे हैं वो उग के तैयार हों।
और अब इसके ऊपर थोड़ी थोड़ी हम जौ के ऊपर मिट्टी डाल देंगे। थोड़ा थोड़ा हमें इसको ढकना है, बहुत ज़्यादा नहीं ढकना। बिल्कुल इस तरह से थोड़ा थोड़ा आप इसको दबा दें नीचे मिट्टी में और ऊपर से थोड़ी थोड़ी मिट्टी डाल के इसको ढक दें। अब हम डालेंगे इसमें पानी। तो बहुत ज़्यादा पानी आपको एक साथ बिल्कुल नहीं डालना है। इस तरह से हाथ से आप थोड़ा थोड़ा करके पानी इसमें डाल दें। इतना कि बस मिट्टी और जो गीले हो जाएं, एक साथ बहुत ज़्यादा पानी आप ना डालें। अब दिन में दो से तीन बार इसमें पानी डाल सकते हैं, लेकिन एक बार अगर आपने ज़्यादा पानी डाल दिया तो हमारे जो जौ हैं वो अच्छे नहीं जमेंगे। इस चीज़ का आप ध्यान रखें। थोड़ा थोड़ा इस तरह से हाथ से करते हुए पानी डालें। और पूरे बर्तन में बढ़िया से आपको जौ और उसके ऊपर थोड़ी थोड़ी मिट्टी डाल के पानी डालना है। अब हम इस बर्तन को ढक देंगे। ढकना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आप इस चीज़ का पूरा ध्यान रखें। कोई भी प्लेट या थाली लेके आपको इसको ढक देना है। अब इस पर हम बनाएंगे साथिया स्वास्तिक। स्वास्तिक हमने बना लिया है। बहुत ही शुभ होता है स्वास्तिक। अब इसके ऊपर हम थोड़े से अक्षर डालेंगे। अक्षर मतलब हम चावल के दाने डालेंगे, थोड़े से चीनी के दाने भी डालेंगे और जो हमने कलावा लिया है वो भी तोड़ के उसके ऊपर रख देंगे। तो ये तो हमारे जवारे तैयार हो गए हैं। इसको हम साइड में एक तरफ रख देंगे और हर रोज़ नौ दिन तक जब भी हम पूजा करेंगे सुबह शाम, हम अपनी पथवारी जो हमने उगाई है इसको ज़रूर सींचेंगे पानी से। गर्मी के टाइम में आप तीन बार भी सींच सकते हैं। और अब थोड़ा सा पानी लेके हम इसके चारों तरफ इस तरह से घुमा के नीचे डाल देंगे। अब लें, हम लेंगे एक मिट्टी का कलश जिस पे हमें नारियल स्थापित करना है। इसको पानी से अच्छे से हमें भर देना है। ऊपर से हम ये ढक्कन रखेंगे। देखिए इस पे गोटा भी लगा हुआ है, स्वास्तिक भी बना हुआ है। तो बीच में हम सिंदूर का एक टीका लगाएंगे। कितनी सुंदर है ये कलश देखने में ही।
और अब जो हमने नारियल लाया हुआ है, इस पे हम एक चुनरी लपेट के इसको कलश पे स्थापित करेंगे। ये पानी वाला नारियल है। जब भी आप नारियल ख़रीदें, इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। इसके ऊपर जो ये चोटी बनी हुई है, ये ज़रूर होनी चाहिए। पूजा में जो नारियल रखा जाता है, उस पर चोटी होना बहुत ही शुभ माना जाता है। और इस तरह से चुन्नी लपेट के इस पर हम कलावा बाँध देंगे। जो हमारा नाल है, वो हम इस पर बाँध देंगे। कलश पे आप आम के पत्ते भी अगर आपके पास हैं तो ज़रूर लगा दें। नारियल पे अच्छे से नाल बांधने के बाद अब इसको हम कलश पे स्थापित करेंगे। कलश आप मिट्टी का, तांबे का, स्टील का कोई भी ले सकते हैं, बस उसको अच्छे से धो के साफ़ पानी से भर दें और उसके अंदर थोड़े से चावल के दाने और एक सिक्का ज़रूर डालें। सिक्का आप एक रुपये का या पाँच रुपये का कोई सा भी डाल सकते हैं। नारियल पे भी अब हम सिंदूर से टीका लगाएँगे। और ये हमारी देखिए माता की चौकी भी लग गई है, जवारे भी हमने उगने के लिए रख दिए हैं और नारियल भी स्थापित कर दिया है। ऊपर से थोड़े से चावल के दाने आप ज़रूर डालें। तो ये सारी चीज़ें करने के बाद अब हम जो जो हम अखंड लगाने वाले हैं आज उसकी तैयारी करेंगे। ये हमारी आरती की थाली है। अखंड जोत के लिए जो बाती है वो नाल की बनाई जाती है। मार्केट में आसानी से ये मिल भी जाती है। अगर आप मार्केट से नहीं लेना चाहते हैं तो आप इसे घर पे भी बहुत आसानी से बना सकते हैं। आरती की थाली में भी देखिए हमने स्वास्तिक बना लिया है। आप चाहें तो इस प्लेट में भी दिया रख के जोत लगा सकते हैं। ये हमारी जोत है क्योंकि हम अखंड जोत लगाने वाले हैं, इसलिए हमने थोड़ी सी बड़ी जोत ली है। और ये हमारा शुद्ध देसी घी जो हमने अपने घर पे ही बना के तैयार किया है, माता की जोत घी से ही जलाई जाती है। तो इसको अच्छे से हम भर देंगे। बाती हमने पहले ही लगा ली थी।
और ये जोत हमारी जगने के लिए बिल्कुल तैयार है। अखंड जोत का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। एक बार इसमें अच्छे से घी आप भर दें। इसके बाद बहुत लंबे टाइम तक ये जलती रहती है। जैसे ही आपको लगे कि घी थोड़ा कम हो गया है, आप इसमें दोबारा से घी डाल सकते हैं। इसके अंदर हम थोड़े से चीनी और चावल के दाने भी डालेंगे। और जोत को हम हम जगा लेंगे। जय माता दी। जोत को जगाने के बाद आप एक फिक्स जगह पे इसको रख दें। बार बार इसकी जगह चेंज बिल्कुल ना करें। आप चाहें तो साइड में एक चौकी लगा के भी इसको रख सकते हैं, क्योंकि हमें सुबह शाम माता की पूजा करनी होती है तो इस तरह से हाथ जलने का बहुत ज़्यादा डर रहता है। तो अब हम इसे साइड में चौकी लगा के स्थापित करेंगे। इससे पहले हमने सभी अपनी जो माता की मूर्त ली है उस पर हम टीके लगाएँगे, नाल चढ़ाएँगे और प्रसाद चढ़ाएँगे। हमने आज चरणामृत भी बनाया है। चरणामृत हमने बनाया है दही से, दूध से, शहद, मिश्री, तुलसी के पत्ते और थोड़ा सा गंगा जल। इस तरह से चरणामृत बना के आप माता को भी इसका भोग लगाएँ और सारे प्रसाद को आप अपने परिवार में सभी को ज़रूर दें। और ये हमने देखिए अपने गमले से कुछ फूल तोड़े हैं, ये भी अब हम माता को अर्पण करेंगे। हर जगह पे अलग अलग तरीके से माता की पूजा की जाती है। सभी के अपने अपने तरीके होते हैं। माता सिर्फ भाव की भूखी होती है। ये बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कि आप बहुत सारे तामझाम करें। आपके पास जो है, जितना है, उससे आप माता की पूजा करें। शुद्ध मन से, पवित्र मन से अगर आप पूजा करेंगे तो माता आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा शुभदायक रहेगी, बहुत ज़्यादा आप, आपको प्यार करेगी, आपके परिवार में सुख शांति आएगी। तो देखिए हमारी कलश स्थापना हो गई है, घट स्थापना हमारी हो गई है, माता की चौकी भी हमने लगा ली है। जो भी फल आपके पास हैं वो आप ज़रूर रखें। केला का प्रसाद बहुत ही अच्छा माना जाता है इस पूजा में।
आपके पास पंचमेवा है तो वो भी आप रख सकते हैं। इलायची, काली मिर्च, लौंग, ये सब भी पूजा में रखा जाता है। सुपारी का भी पूजा में बहुत ज़्यादा महत्व है। कहते हैं ना, धूप, दीप, नवेग, ये सभी चीज़ें माता की प्रिय होती हैं। तो आप सबने कैसे करी है माता की पूजा, ये मेरे साथ ज़रूर शेयर की, कीजिए। अगर आप सब अखंड जोत लगा रहे हैं तो इस तरह से कोई भी जाली आपके पास कद्दूकस हो तो वो आप इसके ऊपर ज़रूर रखें। सेफ्टी का भी पूरा ध्यान रखें क्योंकि घर में कई बार छोटे बच्चे होते हैं, वो भी शरारत कर देते हैं। तो इस तरह से आप इसको कवर ज़रूर कर दें। कवर आप जो कद्दूकस होते हैं गोल वाले उससे भी कर सकते हैं या या फिर ये जाली जो है ये भी बहुत आसानी से पूजा भंडार पे मिल जाती है। तो ये हमारा फाइनल लुक है। कैसा लगा आप सभी को हमारा मंदिर माता का हमें ज़रूर बताएँ। आगे हम माता के नौ दिन की पूजा की विधि आप सबके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। आज के लिए सिर्फ इतना ही। बहुत जल्द मिलेंगे एक और नई अच्छी सी वीडियो के साथ। एक बार फिर से आप सभी को हैप्पी नवरात्रि, जय माता दी।